तो भाई आज बना रहे हैं बेसन के स्नैक्स। 10 मिनट की रेसिपी है, बहुत कम ऑयल के साथ है और ऐसी सब चीज़ों के साथ बना रहे हैं जो आपके घर में होंगे ही होंगे। तो देरी किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ले रहे हैं बेसन और उसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा राइस फ्लोर, क्योंकि ये नाश्ता हमें ज़रा क्रिस्पी चाहिए। इसमें अब डाल रहे हैं नमक, इसे डालिएगा स्वाद के अनुसार, और डाल रहे हैं लाल मिर्ची का पाउडर, इसे भी स्वाद के अनुसार ही डालिएगा, और डाल रहे हैं Turmeric Powder, जीरा पाउडर और थोड़ी सी अजवाइन। और क्योंकि ये नाश्ता ज़रा सॉफ्ट और फ्लफ़ी भी चाहिए, इसलिए इसमें डाल रहे हैं थोड़ी सी Soda Bi-carb. ये मीठा खाने का सोडा है। बस पानी डाल के इसका बना देना है एक गोल। अच्छी खासी स्मूथ पेस्ट हो जानी चाहिए, इसमें लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। देखिए ऐसी स्मूथ पेस्ट हो जानी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक होने की भी ज़रूरत नहीं है, इजीली स्प्रेड हो जाए ऐसा होना चाहिए। तो हमारी पेस्ट रेडी हो चुकी है। चलिए अब करते हैं दूसरे इंग्रेडिएंट्स की तैयारी। और अब इस नाश्ते में डालेंगे वेजिटेबल्स, जिन्हें हमने फाइनली चॉप किया हुआ है। तो ये हमने डाला प्याज, शिमला मिर्ची, गाजर जिसे हमने ग्रेट किया हुआ है, और डाल रहे हैं टमाटर, और डाल रहे हैं इसमें स्वीट कॉर्न। वैसे ये बॉईल किए हुए हैं और अगर ये नहीं है तो इन्हें आप इस आसानी से स्किप कर सकते हैं। फ्रेश धनिया डाला है और डाल रहे हैं इसमें हरी मिर्ची, जिसे आप फाइनली चॉप करके भी डाल सकते हैं, कूट के भी डाल सकते हैं। और डाल रहे हैं थोड़ा सा नमक, इसे डालिएगा स्वाद के अनुसार, लाल मिर्ची भी स्वाद के अनुसार, और डाल रहे हैं इसमें चाट मसाला। चटपटा नाश्ता बनाना है इसलिए चाट मसाला। तो ये दोनों ही बेस इंग्रेडिएंट्स हो चुके हैं रेडी। चलिए बनाते हैं नाश्ता। रख दिया है हमने तवा गरम करने के लिए। जैसे ये गर्म हो जाता है, क्योंकि पहले वाले बना रहे हैं इसलिए थोड़ा सा ग्रीस कर दे रहे हैं, और इसमें पहले बेसन के गोल के साथ मिनी चीला बना रहे हैं। तो हम बना रहे हैं छोटे से चीला, आप चाहें तो एक बड़ा बना सकते हैं, उसके साथ भी स्वाद बड़ा अच्छा आता है। और अब इमीडिएटली इन दोनों के ऊपर रख दे रहे हैं हमारा वेजीज का मिक्सचर। जितना रख पाए रख दीजिए, और ध्यान रहे कि ये पूरा नाश्ता बनाते वक्त आपके गैस की आंच धीमी होनी चाहिए। और अब इन्हें तब पलटाना है जब आपको लगे कि नीचे से ये पक चुका है। हल्का सा प्रेस कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा नीचे की तरफ से पक चुका है, इसलिए इसको बड़ी आसानी से पलटा पाए। और डाल दे रहे हैं थोड़ा सा ऑयल इसे क्रिस्पी बनाने के लिए। आप ये बहुत कम डाल सकते हैं अगर आप कम खाते हैं तो। अब इसे पकने देना है। ये बस एक ही मिनट में पक जाएगा और आप इसे पलटा पाएंगे। जैसे ये दोनों तरफ से पक जाता है, इस पर अब ग्रेट कर दे रहे हैं चीज़ को। जितना चीज़ी बनाना चाहते हैं उतनी ज़्यादा चीज़ डालिएगा। और अब हमने इस चीला को पकने देना है। 1 या 2 मिनट के अंदर ही आप देखेंगे चीज़ मेल्ट हो जाएगा। और ध्यान है ना कि इसकी आंच धीमी है।
जैसे ही चीज़ मेल्ट हो जाता है आपका नाश्ता बिल्कुल तैयार है। इसे और कुछ नहीं तो टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व किया ना, बड़ा मज़ा आता है। तो कैसा लगा आपको नाश्ता? आज शाम को बनाएंगे ना, ज़रूर ट्राई करिएगा। हमें कमेंट्स में लिख के बताइएगा कि आपका बेसन का नाश्ता कैसा बना। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, इसे शेयर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ही ना भूलिएगा, ताकि आपको हमारी ऐसी बहुत सारी रेसिपीज और वीडियोस वक्त पे मिल जाएँ। Thank you for watching.